गुड मॉनिंग गाइस, मैं सब शान, नोलिज की दुनिया में आपका स्वागत है, मैं आज आज आपको दिखाने जा रहा हूँ कैसे अपने फेस्बूक पे आटो प्ले वीडियो को ओफ किया जा सकेगा, चले पहले अपने मोबाइल के हूम स्क्रीन पे चलते है, मेन मेनू, उसके बाद फेस्बूक पे क्लिक करते हैं, फिर वीडियो अप्शन पे चलते हैं, देखिए, मेरा सब वीडियो ओटो प्ले हो रहा है, जब ये वीडियो ओन होता है, मेरे मोबाइल फेस्बूक पे कोई भी वीडियो ओटो प्ले होते हैं, अगर ये ओटो प्ले होगा, तो आपका मोबाइल का डाटा लोस्ट होगा और आपका मोबाइल का मेमोरी भी स्लो होगा तो इसलिए हमेशा उसको बन करके रखना चाहिए तो इसके लिए आप फेस्बुक की ठीड़ ओप्शन पर जाए क्लिक कीजिए फिर स्कॉल कीजिए नीचे सेटिंग और प्राइविसी पर क्लिक कीजिए फिर मेनी सेटिंग पर क्लिक कीजिए फिर स्कॉल कीजिए और मीडिया और कॉन्टेक्ट पर क्लिक कीजिए फिर नीचे ओटो प्ले ओप्शन है उस पर क्लिक कीजिए फिर देखिए यहाँ पर ओन मुबाइल डाटा एंड वाइफाय कनेक्शन मेरा सिलेट क्या हुआ है इसलिए मेरे मुबाइल पर जब भी मैं डाटा ओन करता हूँ और वाइफाय कनेक्ट होता है तभी अप मेरा फेस्बुक में सब वीडियो ओटो प्ले होता है अगर मैं वाइफाय कनेक्शन अली सिलेट करूँगा तो जब भी मैं स्रीफ वाइफाय कनेक्ट करूँगा तभी यह वीडियो ओटो प्ले होगा अगर मुबाइल डाटा ओन करूँगा तभी नहीं होगा अगर मैं never autoplay videos on रखूंगा तो जब भी मैं data on करूंगा, wifi connect करूंगा, यह video autoplay नहीं होगा मैं जब चाहूंगा तभी मैं autoplay उसको play कर सकूंगा मैं never autoplay video select करता हूँ, फिर मैं back करता हूँ फिर मैं video option पर जाके देखता हूँ देखिए मेरा कोई भी वीडियो autoplay नहीं हो रहा है, पहले यह सब वीडियो autoplay होता था लेकिन अभी यह autoplay नहीं हो रहा है टैंक्यू गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इस वीडियो से सिख गये हो ओके टैंक्यू और स्टे सेफ और स्टे हेल्दी